मैं हूं प्रभजोत कौर और आप देख रहे हैं FilmiBeat. Bigg Boss की सेलिब्रिटी Contestant Bani J शुरू दिन से ही चर्चाओं में है। Bani J का फुल थ्रॉटल वर्कआउट, अपने आप को वो कैसे फिट रखती हैं, उनकी डाइट को कैसे फॉलो करती हैं, वो घर वालों के साथ कैसे हैं, ये सब काफ़ी न्यूज़ में रहा है। मैं आपके साथ Bani J की कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करना चाहती हूँ जिनके बारे में शायद आप अभी तक नहीं जानते। तो मैं आपको बता दूं कि Bani J का नाम गुरबानी जज है। इनका जन्म 29 नवंबर 1987 चंडीगढ़ में हुआ था। बानी के फादर बिजनेसमैन हैं और इनकी मॉम हाउसवाइफ है। बानी ने 20 साल की उम्र में टीवी के एक शो में पार्टिसिपेट किया था जिसका नाम था Roadies. जी हाँ, वो सीजन 4 Roadies में नजर आई थी और वो इस शो की रनर अप थी। Bani J ग्राफिक डिजाइनर की डिग्री होल्ड करती हैं। Bani J ने Roadies जीतने के बाद सीजन 6 को होस्ट किया था और उसके बाद उन्होंने 7, 9, 10 और 12 सीजन को भी होस्ट किया था। 2009 और 2010 के बीच एक डिज्नी शो आया था जिसका नाम था क्या मस्त है लाइफ, जिसके अंदर एक स्पेशल कास्ट में Bani J को लीड रोल दिया गया था। इसके अंदर इनके साथ शाहिर शेख थे और सना शेख भी थी। Bani J ने अभी तक दो बॉलीवुड फिल्म्स की हैं। जी हाँ, 2007 में हिमेश रेशमिया की Aap ka Suroor की थी। 2011 में उन्होंने एक VJ का ही किरदार निभाया था for the movie sound track और 2016 में एक पंजाबी फिल्म के अंदर उन्होंने सपोर्टिंग रोल किया था। Roadies सीजन के बाद उन्होंने Khatron KE Khiladi सीजन 4 जो 2011 में हुआ था उसमें पार्टिसिपेट किया था और आई कैन डू दैट जो 2015 में आया था इस शो के अंदर भी Bani J ने पार्टिसिपेट किया था। हालांकि ये दोनों टाइटल्स जीत नहीं पाई थी, लेकिन ये टॉप कंटेस्टेंट्स में से एक थी। तो ये कुछ बातें थी Bani J के बारे में जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुनी होंगी। Bani J अभी Bigg Boss के शो में काफ़ी अच्छा खेल रही हैं। देखना ये होगा कि आखिर ये शो जीतती हैं या नहीं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। बॉलीवुड और टेलीविजन की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहिए FilmiBeat.